जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में शनि देव को कर्मफलदाता ग्रह माना गया है। इस ग्रह का सीधा संबंध व्यक्ति के कर्मों से होता है। 5 जून 2022 रविवार के दिन सुबह चार बजकर चौदह मिनट पर वक्री होने जा रहे हैं शनि ग्रह और ये अपने स्वामित्व वाली राशि कुंभ राशि में वक्री होने जा रहे हैं। ये राशि राशि चक्र के ग्यारहवें स्थान पर आती है। शनि की उल्टी चाल मुसीबतों को बढ़ावा देती है। शनि की इस वक्री अवस्था से कई राशियों की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं और ऐसी छह राशियां हैं जिन्हें जीवन में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। पहली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के जो लोग हैं वो आत्मविश्वासी होते हैं और शनि की वक्री अवस्था के कारण इनके आत्मविश्वास में कमी आएगी। इन्हें अपने कार्य के प्रति और ज़्यादा सचेत रहने की ज़रूरत है। आर्थिक समस्याओं का सामना भी इन्हें करना पड़ेगा। दूसरी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों को इस समय अपने व्यापार में सतर्क रहना है। पैसे के लेन देन में सावधानी बरतनी है क्योंकि यहाँ आपके पैसे फंसने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तीसरी राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को शनि की कुदृष्टि से बचने के लिए थोड़ा सा सचेत रहना होगा, अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना होगा और पैसे के लेन देन में सावधानी बरतनी होगी। चौथी राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को शनिवार के दिन भगवान शनि को काले तिल और तेल चढ़ाने से आपके ऊपर जो शनि दोष है, शनि का जो विपरीत प्रभाव है आपकी कुंडली पर, वो कम हो जाएगा। पांचवी राशि है कुंभ राशि। पाँच जून से शनि कुंभ राशि में ही जा रहे हैं तो इसका असर कुंभ राशि वालों पर बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। कुंभ राशि के जातकों को शनिवार के दिन स्नान करके शनि मंदिर में जाकर पूजा अर्चना, कोई पाठ अवश्य करवाएं। शनि के प्रकोप से बचने के लिए ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। छठी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों को सफलता मिलते मिलते रह जाएगी और इस समय आपको धीरज और संयम से काम लेना होगा। अनावश्यक लड़ाई झगड़े से बचना होगा। आपके पास कई ऐसे मौके आएंगे जब आप सफलता के बहुत नज़दीक होंगे, लेकिन सफलता आपके हाथ आते आते रह जाएगी। तो इस समय आपको शनि मंदिर में जाकर काले तिल का दान करना है, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।